मार्च का महीना हर साल बैंकिंग के लिए खास होता है क्योंकि इसी महीने सभी टैक्स पेर्स को अपना टैक्स जमा करना होता है ऐसे में फाइनांशिल इयर का आखरी महीने के रूप में भी इस महीने को जाना जाता है ऐसे में बैंक का एक दिन बंध होना ही आम लोगों के लिए बेहधी महगा साबित हो सकता है खासकर उन लोगों के लिए जो अपना टाक्स भरने का काम महीने के अंतिम में करने में यकीन रखते हैं ऐसे में हर साल फाइनांशरे लियर का आखरी महीना होने के ज़लते बैंकिंग कामकाश पर भी मार्च में ज्यादा प्रेशुर होता है लेकिन इन सब के बीच बैंक को लेकर जो जानकारी निकल करके सामने आई है उसके अनुसार मार्च महीने के आखरी सब्ता में बैंकों में चार दिन के छुट्टी होने वाली है जुसमें कुछ स्थानी अवकाश है तो वहीं कुछ छुट्टियों पर पूरे देश में बैंक बंद है साथी साथ बैंकों की तरफ से इस महीने बुलाए गए हर्टाल की कारण चार दिन बैंक बंद रहने वाले हैं AIBOA और बेफी द्वारा हर्टाल का आवाहन करने से स्टेट बैंक के अलावा सभी व्यवसाइक बैंक और ग्रामीन बैंक के अधिकारी और कर्मचारी हर्टाल पर रहेंगे 26 मार्च को चौथे शनिवार और 27 को रविवार होने की कारण बैंक अवकाश है और इसके साथी 28-29 की हर्टाल की कारण बैंक लगातार चार दिन बंद रहेंगे All India Bank Officers Bank Association के सईटिसाचिप डियन तुरवेदी ने इस बात की जानकारी दी है साथी इस बावत जानकारी साजा करते वे उन्हांने बताया है कि 28-29 मार्च की 111 हर्टाल में बैंक यूनियन के शामिल होने की कारण 26 से 29 मार्च तक लगातार बैंक को बंद रहने वाले हैं हाला कि सब के बीच बिहार सरकार ने रिजर्व बैंक से 31 मार्च को सभी बैंक को खोलने की बात कही है और देरा तक भुकतान स्वी कार करने और 8 बजे रातरी तक अंतिम क्लियरंस करने का आगरह किया है इसको लेकर रिजर्व बैंक के छेत्रिय महाप्रबंधक पटनावरिज राज को लिखे गए पत्र में डॉक्टर सिधार्थ ने कहा है कि वो अपने सतर से बैंकों की सभी शाखाओं को 31 मार्च को खोले रखने का निरदेश दे रहे हैं इसके साथ भी बैंकों की दुरफ से देर राथ तक राजस्म भुक्तान स्वीकार करने की बात भी कही गई है यानि कि अब मार्च के अंतिम सब्ता में बैंकों का शटर चार दिन तक लगातार गिरा रहेगा इसकारण बैंकिंग सेवा लेने में थोड़ी सतर्कता बरत नी होगी ऐसे में अपना जरूरी काम पहले ही निपटाले वरना चार दिनों का इंतिजार करना पड़ेगा क्योंकि इंकम टैक्स रिटर्न भरने के अंतिम तारिक 31 दिसंबर 2021 ही थी लेकिन एक 30 मार्श तक छूट दी गई थी केंद्रिय प्रत्यक्ष करबोड के अनुसार विलम शिल के साथ 31 मार्श 2022 तक आयका रिटर्न दाखिल किया जा सकता है सीयर विशंकर दूबे ने कहा है कि 31 मार्श तक आयका रिटर्न दाखिल करने पर 1000 से 5000 रुपे तक पिराल्टी लग सकती है हाला कि इसके बाद वर्श 2021 के लिए आयका रिटर्न फाइल करने पर ये राश्वी 10,000 रुपे तक हो सकती है इसलिए अब अपना सारा काम छोड़कर अगर आप तक अपना रिटर्न फाइल नहीं किया है तो जल्दी करें इसके साथ ही आज के इस वीडियो में बस इतना ही तब तक के लिए धन्यवाद